नमस्कार आपका सवगात है आपकी की यूट्यूब चैनल स्थाक अलोजी में आज हम बात करने वाले हैं बर्गर किंग के बारे में जिन्हों ने भी चैनल के सब्सक्राइब करने बैल आइकोन पर क्लिक करने वीडियो को लाइक करें शेयर करें तो अब हम बर्गर किंग की र में इक्सपैंसस थे वह 2260 मिलियन के थे और मार्च कॉटर 21 में जो एक्सपैंसस में हैं तो यहाँ पर हमें एक्सपैंसस जो है कम होते हुए नजर आ रहा हैं क्वाटर और को कंपनी की यर औन यर परफॉर्मेंस को देख लेते हैं तो बात करते हैं टोटल इंकम की फाइने यहां पर यहां पर यहां पर हम प्रॉफिट को देख लेते हैं तो बात करते हैं लॉस बिफोर टेक्स की तो मार्च गॉटर बीच में तीन सुच्छाटर मिलियन के जो लॉस थे वह मार्च गॉटर एक्किस में क्रॉट है तो यहां पर हमें लॉस काम होती है दिखाई दे रहे हैं अगर बात करते हैं लॉस फॉर्ट की तो मार्च गॉटर बीच में तीन सुचाटर मिलियन जो लॉस थे मार्च गॉटर 21 में 269 मिलियन के हैं तो वही जो टेक्स के पहले थे वही अभी दिखाई दे रहे हैं तो कंपनी को जो है लॉस तो हैं लेकिन कम हुए हैं अगर हम बात करते हैं यह और पर्फॉर्मेंस की तो लॉस बिफोर टेक्स जो फाइनेंसियल एर उनीस बीस में साथ सोपैंसट मिलियन के लॉस थे वह फाइनेंसियल यह रूबीस इसमें 1749 मिलियन के हो गए हैं और अगर बात करते हैं लॉस फॉर्ट पीरेट की तो साथ सोपैंसट मिलियन के लॉस में कनवर्ट हुए हैं तो यहां पर टेक्स जीरो दिखा रहा है इस करांड से जो लॉस टैक्स है लाउस आफट टैक्स हैं दोनों लेज़ें दिखाई दिया रही हैं तो इस प्रकार हम देखते हैं तो हमें यहं यर में लाउस कंपणी बढ़ते हुए नजार आ रहे हैं कंपनी के को देख लेते हैं तो कंपणी का जो मार्केट केप है वह 600.67 करोड का है नमर आप शो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वह 3035 करोड है बात करें तो 28 करोड की कैस्ट रिजार्व है प्रमोटर्स की जो होलिंग वह 52.69 प्रतिषद की है रोवी – 2.5 प्रतिषद का है एंटराइस वेल्यू की बात करें तो 6.270 कोड़ की एंटराइस वेल्यू है फेज वेल्यू 10 है कंपनी पर अगर हम कर्जे की बात करें तो 229.72 के करजे हैं जो कि कैस रेजार्व से लगभग 809 होना है अब हम EPS को देखते हैं तो वह माइनस 2 रूपए दिखाई दे रहा है आरोई माइनस 29.6 प्रतिशत का है और प्रॉफिट ग्रोज जो है वो आज के दिन की लाश्ट रेडिंग प्राइस की बात की जाए तो वह था 156 रूपए 15 पैसे आज की दिन में जो रेटर्न दिया है वह दो किया है तो 2017 में जो कंपनी का रेवेन्यू था वो 234 करोड का था जो कि 2018 बढ़कर 388 करोड हो गया 2019 में 644 करोड का हो गया और 2020 में 846 करोड का हो गया तो यहां पर हमें तो रेवेन्यू कंसिस्टेंट बढ़ते भी दिखाई दे रहे हैं लेकिन अब समस्य यह है कि प्रॉफ से 18 में लॉस बढ़े फिर 18-19 में कम हुए 19-20 में फिर बढ़े हैं अब पैटरन को देख लेते हैं चुकि नई लिस्टेट कंपनी है इसकांट से इसके दो क्वाटर के ही से हो रहे हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग दिसम्बर बीसमें 52.88 थी जो कि मार्च के से 52.6 हो गई है यहां पर कमी आई है और प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है थोड़ी कमी आई है तो इस प्रकार कंपनी ने पिछले यहर के दुल्ला में हमें और ज्यादा लॉस को दिखाया है यह कंपनी के रेजल्ट्स थे कंपनी अभी प्रॉफिट में नहीं लॉस में है अब जिन्हों सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद